36 गर की इतिहात में पहली बार हुआ है कि 14 के 14 नगर निगम में किसी वो पार्टिक कप जाओ और वो कांग्रिस का हुआ है ये बड़ी जीत की रूप में हम सब देखते हैं कि सहरी शेत्र में भी कांग्रिस की पकड़ मजबूत और हुई है नगरी निकाय के पूरी चुनाओं आप देखेंगे तो उसमें एक तरफा जीत हुई भार्ती जन्ता पार्टी जो भर्मानतान और साम प्रताइकता के जहार भोलने के प्रयास किया उसे चत्तित गड़ की जन्ता ने बूरी तरह से नकार दिया है अब उनके पास कोई हथ्यार बचा नहीं आज तीन नगर निगम रिसाली गिलाई और गिलाई चरोदा के नगर निगमों के महापा और सभापती के प्रभार ग्रहन में तभारी मंत्री जी और उहां के इस्थ सब्सक्राइब करते हैं जिसमें हम लोग समने सुने जा रहे हैं सर करोना की रफ्तार भी साथ जिनों में बहुत तेजिस से बढ़ रही है तो इंटर डिस्टिक कॉडिनेशन को भी बंदिश लगाने की कोशिश करेगी सरकार देखिए जो परसित्ती है उसे सब नजर रखे कोरीवख लेड से देख में जिस प्रकार के हालात हैं आपरें tief पी जिस प्रकार की हालात है प्रेश कांसेंस में बात मैंने कहा था कि ये एवल राजनेश्टी के लाव लेने के लिए ये बयान करहान मंत्री की द्वारा दिया गया और भारती जनता पार्टी इस पिंजय जाब करके धकोष्ला कर रहे हैं पूतला जला रहे हैं चन्नी का तो ये केवल राजनेश्टी कर रहे हैं इसके पहले भी ऐसे अनेक आफ़ार आये हैं जिसमें उस समय तत्कालीन तरहान मंत्री से अंदेशा किया चाहे मनमोहन सिंग जी को काला जहन्टे दिखानी की बात हो चाहे वो राजी जी के एक सर्धान जी सभा में हैरिंग क की बात हो ये सब बातें हुई है तब भी उन्होंने इसको तूल नहीं दिया था राजी पे एक लाज के लिए कोई बयान नहीं दिया यहां तक केवल आप गए रूड बदल के गए और उसके बाद उसके बाद इसस चालीस किमेटर आज तक कि कभी मोदी जी बाई रोड बात य hustle बात यह कि प्राथी जी गए में गया उन्हों के हन्या तक्र सतर हजार पूर्शियों को संबोधित करने प्रथान मीं कैसे जाते है तो उन्होंने प्रकार से तर्काल जिस प्रकार से आरे सेर्जीपी हमेशा सवड़यं पर करती रहती है उसी प्रकार से ये भी उसी का हिस्सा है पोलिटिकल परपिएगंड़ा का हिफ्सा है ऐस को सेälle कि अधिन जान कि जनतर हमको आफिरवाद दे रही अभी नगरी निकाय चुनाओं में हम एक तरफा जीते हैं तो हमको पॉलिटिकल मैलेज लेने क्या ज़र्वाद से क्या मानजा कि देश में प्रधान मंतरी को अपने सुरक्षा एजिर्शियों के विश्वास नहीं रहा भारफ के प्रधान मंतरी को अपने देश की किसानों पर विश्वास नहीं रहा किसान के दिल्ली नायह उसलें गढ़े खोदे जाते हैं कटीलें तार विछाये जाते हैं कील लगाये जाते हैं अब जो उनको किसानों से ख़़ता है। प्रधान मंत्री जी यह तो देस किसानों का देस है। हर उसकिसान से ही आपको ख़़ता है। तो प्रधान मंतरी जी अपने आप सर्क्छित महसус नहीं करते है। तो देSh की सुरक्छा क्या करेंगे। सवाल तीस बात का है लुक्लामा में देख लीजिए गल्वान में देख लीजिए क्या इसी थी है लगातार हमाई सिमाओं में अतिक्रमन हो रहा है अत्रधान मंत्री जी चूप है और एक काफला उनका लौटा जिस रोस उस जाना नहीं था वहाँ गया तो मेरी जान बजगी इसके लिए धन्यवाद यह बयान देते हैं यह सोवद देता है प्रधान मंत्री को प्रधान मंत्री यह चुना जाता है कि देश सुरक्षित रहे है देश के लोगों सुरक्षा मिले देश की उन्नेती और विकास हो प्रधान मत्री जी का अपनी चिंता लगीगी बिल्कुल सुरक्षित हातों में सिमय सुरक्षित है किसान आंदोलन रथ है विरुजगारी दर लगातार बढ़ा है महंगाई लगातार बढ़ रहा है पर देश के पहले 15 साल में सुख्मा विजापूर में पंचायतों के पत खाली रहते थे दंते वाड़ें पत खाली रहते थे पहले बार है कि सुख्मा जैसे जिले में खारे चुना हुए रख सरपहंच कार रहते हैं यहां किस प्रकार से इस्टी बनी है उसका मैं जांकारी लेक्षित होई है और लेबरू एलेफेंट रीजर रूम में आपने कहा है कि जिलामी और नुराग्षित ना हो उन्होंने क्या अपनी और से क्योंकि इस मामले को लेकर काफी राजनीती हुई है उसके उनका क्या रिएक्षित है देखिए जो वहां के लेबरू एलेफेंट खरीडोर में हम लोग उन्तालीस ख़गांग उसके सीमा में आ गया है इसलिए 36 गड़ को जो मिला था और दूसरे राज्यों के लाट हुआ था वो सारे अब उसमें कोई आगे गत्विधी नहीं होगी और ये पहले भी हमने लेम्रो एलिफेंट के जो प्रकासन किया उसके भारत सरकार को भेज़ दिया गया है और कल जब बात हुए तब ही उसको जान करें देखेंगे तो कुछ दिनों से इस्वार्दाते लगातार जो है सामने आरे इसको नज़र रखे हुए हैं मैं वहां गिला प्रसासन भी उसको देख रहे हैं और छेत्री विधायक ही लगातार उससे संपत्म है सर ये नवाराइपुर में खिसान प्रदर्सन कर रहे है अपनी मांगोपली सर उसके क्या कुछ विचारी लगातार बात कर संपर्क में पीम मोदीगो आयायम के चातों ने खत लिखा है और कहा है कि आप हेटी स्पीज जैसे मुद्दो पर अपनी बात रखें और आपकी चुपी नफरत भरी आवाजों को पढ़ावा देती है उसको जवा तो प्रहां मतिख देना चाहिए आपका क्या विचारें